हेलो गाइज, मैं हूं अमित और अभी जो आपने शुरू में वीडियो देख लिया है, आज मैं इसी का ट्यूटोरियल आप सबके बीच में बताने वाला हूं, जो कि एक इंस्टा आईडी है लव वाइब्स करके, उसी भाई ने इस तरह की वीडियो बनाए हैं। तो मेरे को कल वीडियो भेजा गया कि भाई इसका ट्यूटोरियल बताओ कैसे बनेगी। तो आप सबके लिए ट्यूटोरियल लेकर आ गया हूँ, बस ध्यान से देखिएगा, ज़्यादा कुछ करना नहीं है क्योंकि सारा काम मैंने कर दिया है। बस अभी तक आपने इस वीडियो के लिए लाइक नहीं किया है तो एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। लाइक करने के बाद अच्छा लगता है ख़राब लगता है नीचे कमेंट बॉक्स वहाँ पे कमेंट कर दीजिएगा कि आपको कैसा लगा। साथ में कोई वीडियो को सुझाव देना है या कुछ पूछना है तो डायरेक्ट मेरे इंस्टा पे मैसेज करें, वहाँ पे मैं आपको रिप्लाई जरूर करूँगा। और आप चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल कर लीजिएगा। साथ में सेकेंड चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, तो उस चैनल को भी चेक कर लीजिएगा। तो वीडियो स्टार्ट कर देते हैं, ना कोई भूत ना कोई आत्मा, आप देखते रहिएगा हमेशा Technical Mahatma.
सो गाइस, वीडियो बनाने के लिए आ गया हूँ मोबाइल स्क्रीन पे। वीडियो को ध्यान से देखिए, ज़्यादा कुछ करने नहीं, सारा काम कर दिया मैंने। तो आपको बस क्या करना है, डिस्क्रिप्शन में जो ऑल मटेरियल नाम से वेबसाइट लिंक होगा तो वहाँ पे जाना है और प्रीसेट एक्सएमएल जो आप में सपोर्ट करता है वो डाउनलोड करके अपने Alightmotion में इंपोर्ट कर लेना है। साथ में वहाँ पे मैं फ़ॉन्ट भी दे दिया हूँ, तो वहीं से डाउनलोड कर लेना। उसके बाद Alightmotion ऐप को ओपन करना है। ओपन करने पर प्रोजेक्ट में आना है। ये मेरा मेन प्रोजेक्ट है, ये वाला आपको दे दूँगा और इसमें मैं अभी समझा दे रहा हूँ, सेम टू सेम इसका ये कॉपी है। तो इसे ओपन करते हैं। ओपन करने के बाद यहाँ पे इतनी सारी लेयर आपको देखने को मिलेगी। सबसे पहले आपको क्या करना है, यहाँ पे साउंड की ज़रूरत होगी। जिस साउंड के लिए वीडियो बनाओगे तो प्लस पे टैप करके ऑडियो से ले सकते हो। मैंने जो लगाया था सो उसी भाई के वीडियो का एक्सट्रैक्ट कर लिया था। तो यहाँ से हम Alightmotion में आते हैं और ये वीडियो सेलेक्ट करते हैं, फिर से सेलेक्ट करते हैं, थ्री डॉट पे क्लिक करके एक्सट्रैक्ट ऑडियो और वीडियो को सेलेक्ट करके डिलीट कर देते हैं। तो यहाँ पे साउंड आ गया और वीडियो डिलीट, इस साउंड को सबसे नीचे ले आएंगे। अब आपको क्या करना है, सो यहाँ पे एक बैकग्राउंड में एक धुंधला सा पिक दिख रहा तो वही पिक, तो उसको लाना है। तो प्लस पे टैप करते हैं, मीडिया में चलते हैं और जो पिक मैंने डाउनलोड किया सो आपको टेलीग्राम पे अपलोड कर दूंगा, वहाँ से आप डाउनलोड करना चाहो तो कर सकते हो। तो रेमनी में आते हैं, ये पिक है, सेलेक्ट करते हैं। सेलेक्ट करने के बाद इसे मैंने ऊपर की तरफ रखा था तो इस प्रकार से मैं रख लेता हूँ ऐसे करके। सो देख सकते हो इतना पे। और रखने के बाद अब आपको क्या करना है, इस पिक को सबसे नीचे वाले लेयर में ले आना है। लाने के बाद इसे पूरा अंत तक कर देना, जहाँ तक आपका साउंड है वहाँ तक इतना कर लेते हो। तो अब आपको क्या करना है, ये जो रेक्टेंगल टू है इसको सिलेक्ट करना है, इफेक्ट में जाना है, थ्री डॉट पे क्लिक करके कॉपी इफेक्ट करना है और इस शेप को यहाँ से डिलीट कर देंगे। तो फिर से हम इसको सिलेक्ट करते हैं और इसे डिलीट कर देते हैं। डिलीट करने के बाद इस फोटो में आएंगे और यहाँ पे जो इफेक्ट अभी हमने कॉपी किया सो पेस्ट कर देंगे। पेस्ट कर देने के बाद यहाँ पे सबका आई बटन ऑन कर देंगे और लास्ट वाला का ऑन करना हो तो कर सकते हो, नहीं करना तो नहीं कर सकते हो। यहाँ पे अगर आप चाहते हो कि ब्लैक एंड वाइट में बनाए तो इसके चलते मैंने दे दिया, क्योंकि भाई ने ब्लैक एंड वाइट में बनाया था। तो इस प्रकार से आपको देखने को मिलेगा। तो अभी हम इसको ऑफ कर देते हैं क्योंकि मैंने मेन पिक के साथ में ही बनाया था, जैसा कलर था वैसा ही। तो कुछ इस प्रकार से आपको वर्क करता हुआ नजर आएगा। अब जब इतना कर लेते हो अब आपको क्या करना है, एक ग्रुप एंड मास्क है, इसको सिलेक्ट करना है और इस एरो पे टैप करेंगे, फिर से टैप करेंगे, ड्यूरेशन पे आएंगे और ए बटन टैप कर देंगे, जिससे यहाँ तक खींच जाएगा। खींचने के बाद अब आपको क्या करना है, यहाँ पे ग्रुप एंड मास्क को सिलेक्ट करेंगे, एडिट ग्रुप में जाएंगे। एडिट में जाने के बाद आपको यहाँ पे तीन लेयर आपको दिखाई देंगे। तो यहाँ पे रेक्टेंगल वन है, इसको सिलेक्ट करना है, इफेक्ट में जाना है और जितना भी इफेक्ट है थ्री डॉट पे क्लिक करके कॉपी करना है। कॉपी करने के बाद इस रेक्टेंगल वन को यहाँ से डिलीट कर देना है। यहाँ से हम डिलीट कर देते हैं। डिलीट करने के बाद गायब हो जाएगा। अब आपको यहाँ पे फ़ोटो ऐड करना है, तो मीडिया में चलते हैं, जो फोटो आप लगाना चाह रहे हो सो आप सेलेक्ट कर लेना। सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे आपको क्या करना है, इसको नीचे ले आना है, ऐसे करके नीचे लाते हैं, ये फ्रेम में आ जाएगा। आपको यहाँ पे अच्छे से रख लेना है जहाँ पे रखना है, ऐसे करके मैं रख लेता हूँ। अगर जूम करना तो जूम कर सकते हो हल्का सा, यहाँ पे शायद इतना ही था, जूम नहीं करना है, ऐसे ही रहने देना। उसके बाद इसे पूरा अंत तक कर लेना है, ऐसे करके जहाँ तक ये लेयर है उतना कर लेते। उसके बाद अभी जो इफेक्ट आपने कॉपी किया सो थ्री डॉट पे क्लिक करके पेस्ट करना है। इसमें पेस्ट करते हैं इस प्रकार से हो जाएगा। अब चाहते हो कि वहाँ पे ब्लैक एंड वाइट बनाए हैं तो इसको भी ऑन करना है, तो ब्लैक एंड वाइट कर सकते हो इस प्रकार से। और यहाँ पे सिचुएशन घटा बढ़ा भी कर सकते हो, तो यहाँ पे आप देख लेना। अभी मैं ऑफ़ करता हूँ, इसका कोई ज़रूरी नहीं है। अब यहाँ पे सारा काम मैंने कर दिया, तो बस इतना कर लेते हो तो यहाँ से इसका काम ख़त्म हुआ। अब आपको ग्रुप एंड मास्क कुछ इस प्रकार से देखने को मिलेगा, जो कि यहाँ पे फ़ोटो ऐड हो चुका है साउंड के बराबर। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे ए लिरिक्स दो दिखाई दे रहा होगा, तो यहाँ पे आ, इसका टाइमिंग ठीक नहीं, उससे पहले इफेक्ट को ठीक करेंगे। तो इस लिरिक्स को सिलेक्ट करते हैं, इफेक्ट में चलते हैं, यहाँ पे टेक्स्ट ट्रांसफॉर्म का आई बटन ऑफ है, इसे ऑन करना है। ऑन करने के बाद फर्स्ट जो रहेगा लिरिक्स चार चार तक रहेगा, तो यहाँ पे हम थोड़ा सा स्क्रीन छोटा करते हैं, मतलब इस लेयर को देख के अच्छे से। तो यहाँ पे चार चार पे रुकते हैं और इस लेयर को सिलेक्ट करते हैं। यहाँ से सिलेक्ट करने के बाद ड्यूरेशन पे आना है, ए बटन टैप करना है, आगे खींचना हो तो, और सेम वैसे ही इमोजी को भी करना है। अगर कट करना होता तो कट करने के लिए बटन टैप कर सकते थे। अब मैंने यहाँ तक खींच लिया है। अब आपको आगे का लिख के बताता हूँ, क्योंकि ये दोनों को फिर से सिलेक्ट करना होगा। और यहाँ पे कॉपी टू लेयर करते करने के बाद यहाँ पे क्या करना है, ऐसे दूसरा यहीं से स्टार्ट होगा तो पेस्ट करते, पेस्ट करने के बाद ये ऊपर चला जाएगा, तो आपको खींच कर दोनों को नीचे लाना है वो दोनों लेयर से, और जितना भी लिरिक्स होगा वैसे ही लाना होगा। अब इसका टाइमिंग देखते हैं, ये रहेगा आठ आठ तक, तो यहाँ पे देखते हैं आठ आठ तक सही है या नहीं, थोड़ा सा ज़्यादा हो रहा है, मान के चलिए यहाँ तक है ही बराबर, थोड़ा सा हल्का सा हो रहा है तो कट कर देते हैं और इसको भी सेम वैसे ही कट कर देते हैं। अब लिरिक्स चेंज करना हो तो इसको सिलेक्ट करके एडिट टेक्स्ट पे चलते हैं, यहाँ से जो है इसे क्लियर कर दे रहे हैं और आगे का जो लाइन है थोड़ी सी जगह दे दो तो वो लिखते हैं थोड़ी, ऐसे मैंने लिख लिया। फॉन्ट का लिंक डिस्क्रिप्शन में होगा, वही वहीं से डाउनलोड कर सकते हैं। इमोजी फॉन्ट भी वहीं पे होगा। और इमोजी चेंज करना हो एडिट टेक्स्ट पे जाकर यहाँ पे ऐसे इसे क्लियर करके जो भी इमोजी देना हो आप सेलेक्ट कर लेना। ऐसा कर मान के चलिए सेलेक्ट कर लेते हैं, ओके करते हैं। बाकी कुछ नहीं करना, ऐसे करके लिरिक्स आप पूरा लिख लेना एक एक करके जहाँ तक लिरिक्स होगा। अब लिख लेते हो तो ये आईडी है, तो आईडी को यहाँ से पूरा अंत तक कर लेते हैं। करने के बाद यहाँ पे चेंज करना हो तो एडिट टेक्स्ट पे जाके अपना जो भी लिखना हो लिख लेना, कोई भी फॉन्ट लगा सकते हो। उसके बाद यहाँ पे शुरू में आते हैं, ये जो रेक्टेंगल है इसको सिलेक्ट करेंगे। सिलेक्ट करने के बाद इस एरो पे टैप करेंगे, फिर से टैप करेंगे और ड्यूरेशन पे आएंगे, ये बटन टैप कर देना है जिससे कि अंत तक आ जाएगा। इसमें आपको शुरू में ब्लर जो दिख रहा है वो उस टाइप का मैंने दे दिया है। उस भाई ने आ, फिर से कैपकट में जाकर वो जो हलो ब्लर वाला होता है वो इफेक्ट दिया था, तो मैंने उसकी जगह पे एक गॉसियन ब्लर दे दिया है। तो आप कैपकट में जाकर देना चाहते हो तो इस लेयर को डिलीट कर देना यहाँ से, अगर नहीं इसी से बनाना चाहते हो तो ये इफेक्ट रखे रहना। इस प्रकार से आएगा, देख सकते हो। और यहाँ से आप चाहते हो कि ये जो गॉसियन ब्लर है सो थोड़ा जल्दी आ रहा है या कम आ रहा है, तो इसको इधर उधर कर सकते हो, तो आप देख लेना। बस इतना करना है, आपका वीडियो बन जाएगा। ग्लो देना चाहते हो तो नोट वीडियो ऐप में ग्लो दे सकते हो, जो कि मैंने बहुत सारी वीडियो में बता रखा है। मैंने इसमें नहीं दिया क्योंकि इसका जो फोटो का बैकग्राउंड है वो वाइट कलर ज़्यादा है, इसके चलते पूरा में लग जा रहा था, तो इसके चलते नहीं दिया। तो चलिए आज का ट्यूटोरियल आपको पसंद आया हो, अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए थे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।